आलेलिया, आप सुभी को चैमसी की, प्रेस्लोट शालो, परमेश्वी की महान, जिन्दा प्रेजन्स के अंदर मैं आप सुभी का वेल्कुम करती हूँ, मैं आप सुभी का स्वागत करती हूँ और धन्यवाद करती हैं कि खुदा ने एक बड़ी फिर से हमें मौका दिया ताकि हम खुदा के वच्छनों में से कुछ बातों को सीख सकें तो आज मैं बताना चाहूंगी, आज हम में से हर एक व्यक्ति और पूरी दुनिया आज रोज ना हर एक दिन एक नई चैलंज को फेस कर रही हैं हमारी लाइफ में रोज कभी ना कभी हर एक पल या आने वाले पलों में हम क्या करते हैं? किसी ना किसी चुनाथी का सामना करते हैं, किसी ना किसी चैलंज को फेस करते हैं, कोई ना कोई प्रॉब्लम मारी लाइफ में आती है और कई पर क्या होती हैं, यही प्रॉब्लम्स हमारी लाइफ को डिस्टर्ब करके रख देती हैं हमारे living style को disturb करके रख देती, हमारे family में हमारे relations को disturb करके रख देती है, तो आज मैं आप लोगों को इस वचन के साथ encourage करना चाहूंगी, इन बातों के साथ encourage करना चाहूंगी, कि अपनी परिस्थितियों को, अपनी हलातों को, अपने समस्याओं को अपने पर हावी न होने दे, बलकि खुद उन पर हावी हो जाएं, हालेलिया, ताये मिलकर एक वचन को पढ़ेंगे, पहला थिसलोनी क्यों, पांच अधियाए, उसकी सूला आयट से, सदा आनंदित रहो, निरंतर प्रात्ना में लगे रहो, हर बात में धन्यवाद करो, क्योंकि तुम्हारे लिए मसी येश्यू में, परमेश्यो की यही अच्छा है, हालेलिया, परमेश्यो के सुन्दर वचन के लिए धन्यवाद करते हैं, और परमिश्य का वच्छन हमें इसमें बताता है कि सदा आनंदित रहो सदा आनंदित रहो से क्या मतलब है चाहे हमारी परिस्थिती जैसी मर्जी क्यों ना चाहे हम किसी दुख से निकल रहे हो हो सकता है हमारी लाइफ में ऐसे परिस्थिती हो जिनमें शायद हम खुश रहने के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं हमारी फैमिली में वो प्रॉब्लम हो सकते हैं आपके बिसनस में कुछ ऐसी प्रॉब्लम चल रही है आपके फैमिली में कोई प्रॉब्लम चल रही है किसी भी तरह से फैनाशली हो सकता है आप किनी problems का सामना कर रहे हूं लेकिन कई बार हमें क्या होता है हम उसमें खुश रहने के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं लेकिन परमेश्व का वचन हमें बताता है कि सदा आनंदित रहो सदा आनंदित रहो से मतलब है चाहे हम जैसे मर्जी हलातों से हो हमें परमेश्व के वचन के according हमेशा आनन्दित रहना है हाललिया क्या कि परमेश्व के आगया हमारे लिए यह आगे परमेश्व का वचन कहता है निरंतर प्रात्ना में लगे रहो हर बात में धन्यवाद करो क्योंकि तुम्हारे लिए मसी येश्व में परमेश्व की यह अच्छा है तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी सुन्दर वचन के द्वारा कि अगर जब हम परमेश्व के वचन को पढ़े तो हम अयूब के जीवन को चब देखें आज हम अपनी चोटी-चोटी पूझी तो हमें उनकी प्रॉब्लम सुनके हमें अपनी प्रॉब्लम तब चोटी लगती है तो मैं ऐसी बताना चाहूंगी अयूब के जीवन से भी कि अयूब का जीवन जब हम पढ़ते हैं अयूब की पुस्तक में तो उसमें मैं पदा चलता अयूब के जीवन में कितने दुख परिशानी आई वो किन किन समस्याओं से निकला उसने अपना सब कुछ खो दिया हर सब चीज़न जो थी उसे च्छन ले गए शेतान ने उसे सब कुछ ले लिया उसकी फिजिकली वो बहुत काफी उसने चुनातियों का सामना किया अपनी फैमिली में उसने काफी चुनातियों का सामना किया लेकिन वो उन परिस्तितियों के अंदर भी खुदा के लिए वफादार रहा हाले लिया उसे अपने खुदा का साथ नहीं छोड़ा उस परिस्तितियों के अंदर वी वो क्या करता है रहा वो प्रात्ना करता है जिस तरह हमें यहां वचन बताता है पांच की सत्रा आयत में लिखा निरंतर प्रात्ना में लगे रहा हूँ तो यह वच्छन हमें प्रात्मा करने के लोग साहिद करता है और यूप का जीवन हमारे लिए बहुत बड़ा एक्जामपल है जिसमें में पता चलता है चाहे हमारी जैसी मर्जी परिस्थिती क्यों न हो लेकिन जब हम प्रात्मा करते तो प्रभू हमारी दुआओं को सुनता है क्योंकि परमेश्व का ध्यान पोश्के इकान हमेश्छा अपने लोगों की ओर लगे रहते हैं हाले लिया और एक और वच्छन में आप लोगों को बताना चाहूंगी बाइबल में से एक और ऐसे लोगों के बारे में बताना चाहूंगी जुने ने अपनी परस्थीतियों को अपने हलातों को बदल दिया किस तेना बदला उन्हें प्राथना के द्वारा अपनी अराधना के द्वारा अपने हलातों को बदल दिया और हमें से बहुत से लोग हैं जो इनका नाम जानते हैं प पैर थे वो किसमे थे वो बेडियों में जकड़े हुए थे कि कि उस समय क्यादी को ऐसी नहीं रखा जाता था कि सिर्फ जेल के अंदर बंद करकी बल्कि क्या होता था उनके पैरों में हाथों में काठों के अंदर वो बंदे हुए थे ताकि वो किसी भी तरह से अजाद ना हो सके लेकिन उस समय भी क्या किया अगर हम normally human होते हैं हम इन चीज़ों को देखें अगर आज हम काठ और इन चीज़ों के अंतर बंधी हूँ तो क्या हमें खुशी मराने का हमाने का सूझेगा क्या हमें सूझेगा कि हम आनन्द देते हो लेकिन परमेश्र के लोग ऐसा करते है हालेलिया कि कोई بھی दुक्ष चो है वोतमारे आनंद को छीने न पाए क्योंकि बाइबल क्याती है कि परमेश्र का आनंद हमारी ताकत है हालेलिया तो हम唐सर्ण सिलास के जीवन में देखते हैं पॉलोसर सिलास के जिवन में पॉलोसर सिलास में क्या किया उस बंदी ग्रह के अंदर भी अराधना करके उन्होंने अपनी परिस्थितियों को जो उन पर हावी होना चाहती थी उन्होंने क्या कि अपनी अराधना को अपनी परिस्थितियों पर हावी कर दिया हालेलिया जब उ से मरजी हलातों में हूं प्रमिश्र आपके हलातों को बदनने की टाकत को रखता है यदि आप उसे पुकारेंगे तो प्रमिश्र आपके सुनेगा क्यूंकि परमिश्र का वाइदा है agora कि जब भी तो मुझे पुकारोगे मैं तो मरे सुन कर तुमेह उत्तर दूँगा परकते हैं यदिए परमेश्रु नारी हो हमारा वीरोधी ना ओकुछ हो सकते हैं ना कोई दुख हो सकता ना कोई मनुश्य हो सकता कोई भी चीज चीज जो हम पर हावी नहीं हो सकती है हालेलुया तो मैं इस वच्चन के द्वारा आप सुभी को आशिशित घोशित करती हूँ और चाहूंगी कि आपके लाइफ में जब भी ऐसे सुरकम्स्टांसिस हैं तो उनसे डरे ना बलकि उन्हें फेस करें उसमें याद करें आयूब के जीवन को उसमें याद करें पॉलिस और सिलास को कि पॉलिस और सिलास में किस तरह से अपने दुख के अंदर भी अपनी परिशानियों में भी खुदा को याद किया याद करिया यूप को कि किस तरह उसका सब कुछ अपना खो दिया वो इतना लाचार हो गया लेकिन उसे तब भी खुदा को ने छुड़ा वो तब भी खुदा में आनंदित रहा उसनों प्राथना की कि कि मैं इसी के साथ एंड करूंगी जो पहला थिसलोनी के पांचे द्याओ उसकी एठारा आयत में लिगा हर बात में धन्यवाद करूं क्योंकि तुम्हारे लिए मसी येशु में परमेशु की यही इच्छा है तो परमेशु भी हमसे यही चाहता है कि हम हमेशा आनंदित रहें हमेशा प्राटना करते रहें और हर एक परिस्ति के लिए हर एक बात के लिए हम क्या करें हमेशा परबो को धन्यवाद करें क्योंकि परमेशु की यही इच्छा है हमारे लिए आज हम जब खुश होते हैं तो हम परबो को थैंक्स करते हैं हम अपने बुरे हालातों में भी खुदा को धन्यवाद करते हैं यदि हम अपने बुरे हालातों में भी खुदा को धन्यवाद करना जानते हैं तो खुदा हमरे हालातों को बदलने की ताकत को रखता है वो जानता है कि आप कि इन हालातों से गुजर रहे हैं तो जब भी अपने हालातों में जाएं ऐसे बुरे हालातों से आप गुजरें उनका सामना करें तो हमेशा अयूब को और पॉलिस और सिलास केजियों उनको याद रखें और हमेशा अपने चुनाथियों को सामना करें कि परमेशुर आपकी और है परमेशुर आपके साथ है तो परमेशुर जवच्चन के दवर आप सभी को आशिश दे आप सभी आशिशेतों आप सभी को मेरी तरफ से चैम सिखी